Hello friends, welcome to our session. मेरा नाम Ankit Tiwari और हमने जो Maths Optional की सीरीज़ स्टार्ट की थी उसको आगे कंटिन्यू करते हुए जो मैंने आपसे अपना मेल आईडी शेयर किया था उस पर जो आपकी क्वेरीज आ रही हैं, ठीक, मैथ्स पढ़ने के अलावा जो आपकी क्वेरीज हैं उनको भी मैं साथ में टैकल करता जा रहा हूँ। जैसे कि कल का जो हमारा सेशन था, कल का हमारा सेशन क्या था? कल का सेशन था कि अगर ट्वेल्थ हमने पास किया है या मैथ्स में हमारा बैकग्राउंड सिर्फ ट्वेल्थ तक के ही है तो मैं कैसे डिसाइड करूं कि Mathematics Optional मेरे लिए परफेक्ट होगा या नहीं होगा, ठीक? क्योंकि Mathematics Optional स्कोरिंग तो है बट ये सबके लिए नहीं है, ठीक? तो उसके लिए मैंने बताया था आपको कि कुछ टॉपिक्स जो है जैसे कि मैट्रिसेस, कैलकुलस, ठीक है, कॉम्प्लेक्स नंबर, सबसे पहले इनको कवर करके देखिए, ठीक है। एक महीना ज़्यादा से ज़्यादा लगेगा इन टॉपिक्स को बेसिक लेवल पे। अगर हम कंफर्टेबल हैं, अगर ये चीज़ें हम समझ ले रहे हैं तो फिर प्रॉब्लम नहीं आएगी आगे मैथ्स में। क्यों? क्योंकि मैथ्स में जो ग्रेजुएशन वाला पोर्शन है, जो सिलेबस है, वो तो हम वैसे भी कवर करेंगे ही। तो अगर आप इलेवन ट्वेल्थ तक के कंफर्टेबल हैं तो you can opt for maths. अब इसके अलावा एक और क्वेरी ये थी कि सर क्या Maths Optional के एडवांटेजेस होंगे अगर हम Maths Optional लेते हैं तो, ठीक? क्योंकि डिसएडवांटेज हमको पता है कि सर जीएस में हमें थोड़ी मेहनत और करनी पड़ेगी, ठीक। अगर हम ह्यूमैनिटीज़ का ऑप्शनल लेते तो शायद ट्वेंटी थर्टी मार्क्स हमारे वहाँ पर कवर हो जाते, ठीक। तो ये जो ट्वेंटी थर्टी मार्क्स का डिसएडवांटेज है इसको मैं एडवांटेज में कैसे चेंज करूँगा, तो आज इसी पे मैंने एक वीडियो बनाया है आपकी क्वेरी के अकॉर्डिंगली कि what are the advantages of maths optional, या जो एस्पिरेंट्स Maths Optional लेते हैं वो क्यों कंसिस्टेंटली 300 प्लस स्कोर कर लेते हैं, ठीक। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, क्योंकि अभी StudyIQ में सुपर लर्निंग सेल चल रही है, तो if you want to enrol September batch of mathematics optional, इसके एडमिशंस कब क्लोज हो रहे हैं? थर्ड ऑफ सितंबर को, सॉरी थर्ड ऑफ अक्टूबर को। बट क्योंकि अभी सेल चल रही है तो 30 सितंबर तक के, ठीक है, up to thirty eight September means कल रात तक के आप इस बैच को एनरोल कर सकते हैं ओनली एट थर्टीन ट्रिपल नाइन। तो ये ध्यान रखिएगा, अदरवाइज इसके बाद एनरोल करेंगे तो you have to pay extra fees for that. चलो, advantages of maths optional start करने से पहले जो मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि भाई कोई भी अगर क्वेरी है रिगार्डिंग मैथ्स कि आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए, मेरी अप्रोच क्या होनी चाहिए, बुक लिस्ट क्या होने चाहिए, मार्किंग कैसे होती है, क्या सर पूरे मार्क्स मिलते हैं क्वेश्चन सही बनाने पे, या अगर स्टेप में मिस्टेक कर दी है कैलकुलेशन में तो कितने मार्क्स मिलेंगे, क्या पूरे मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे, ये सारे क्वेरीज को आप मुझे मेल कर सकते हैं ankit dot tiwari at the rate study I Q dot com. चलो, तो आज है सिंपल सा एक छोटा सा वीडियो होगा हमारा कि what are the advantages of taking maths optional.
देखो, सबसे पहला एडवांटेज क्या रहता है? सबसे पहला एडवांटेज रहता है it is a static subject. Advantage disadvantage दोनों पे बात करेंगे, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज हम लोग दोनों पे बात करेंगे, ठीक। स्टैटिक सब्जेक्ट का मतलब क्या हो रहा है? स्टैटिक सब्जेक्ट का मतलब ये हो रहा है कि कहीं ना कहीं इसका सिलेबस फिक्स्ड है। सिलेबस फिक्स का मतलब क्या है? सिलेबस फिक्स का मतलब मैं आपको समझाता हूं। सपोज आपने कोई एक ऐसा ऑप्शनल लिया प्रिपरेशन के लिए कि जिसमें कहीं ना कहीं करंट अफेयर्स इंक्लूडेड है, जैसे ह्यूमैनिटीज़ के ऑप्शनल्स होते हैं। आपने प्रिपेयर किया एक साल, ठीक, अच्छा एक साल प्रिपरेशन के बाद मान लीजिए आपका सिलेक्शन, फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, या अगर फाइनल सिलेक्शन हुआ भी तो रैंक जो है वो बहुत अच्छी नहीं आई। अच्छी रैंक का मतलब होता है मेरे हिसाब से डबल डिजिट रैंक, ठीक, बट वो नहीं आई किसी कारण से। तो जब आप नेक्स्ट ईयर फिर से प्रिपेयर करेंगे तो उस ऑप्शनल में आपको जो पूरे साल का जो डायनामिक पोर्शन ऐड किया होगा वो आपका फिर से उसमें ऐड ऑन हो जाएगा प्रिपरेशन में। बट क्योंकि मैथ्स एक स्टैटिक सब्जेक्ट है, स्टैटिक सब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ कि आपको सिर्फ एक ही अटेम्प्ट में प्रिपेयर करना है इसको। आप एक बार इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर कर लेंगे तो उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ मैथ्स पढ़ने का मतलब क्या होता है, कंसेप्ट समझिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस वाला पोर्शन होता है। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है स्टैटिक सब्जेक्ट का। क्वेश्चंस जो होते हैं स्टैटिक सब्जेक्ट के, क्योंकि सिलेबस फिक्स है तो आपको पता है सवाल इसी पोर्शन में से आने वाला है, तो कहीं ना कहीं आप इकलौता सब्जेक्ट है जिसमें आप 500 मार्क्स की प्रिपरेशन कर सकते हैं पहले से, 500 मार्क्स प्रिपेयर कर सकते हो आप आउट ऑफ 500। क्यों? क्योंकि पता है कुछ नया नहीं पूछेंगे, जो सिलेबस डिफाइन किए हैं उसी में क्वेश्चंस आएंगे। तो ये सबसे पहला एडवांटेज Mathematics Optional का, स्टैटिक सब्जेक्ट। अच्छा, अगर दूसरे एडवांटेज की बात करूं तो it is objective in nature. पहला तो बताया स्टैटिक, एक बार पढ़ लीजिए फिर ये नहीं चेंज होने वाला, 10 साल बाद भी अगर दूसरा अटेम्प्ट दोगे तो भी सिलेबस वही रहेगा, क्वेश्चंस का पैटर्न वही रहेगा, कंसेप्ट्स वही रहेंगे, कुछ नहीं चेंज होने वाला। जितना आप रिवीजन करते हैं इस टॉपिक को उतना ये आपको मार्क्स देता है। अच्छा, सेकेंड एडवांटेज जो था objective in nature. What is the meaning of objective in nature? चलिए ऑब्जेक्टिविटी को समझते हैं हम लोग। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब ये होता है कि if you take example of ethics paper, या if you take example of essay paper, या if you take example of optional papers, humanities वाले जो ऑप्शनल्स होते हैं, ठीक, क्योंकि ह्यूमैनिटीज ऑप्शनल अभी हमने नहीं डिसाइड किया है तो I will stick to ethics and essay. ये जो पेपर्स होते हैं they are subjective in nature. Subjective का मतलब ये है कि अगर मेरी कॉपी किसी इवैल्यूएटर के पास गई, ठीक है, सपोज उसने मुझे 250 में से 110 मार्क्स दिए, बट अगर सेम कॉपी किसी और इवैल्यूएटर के पास जाती तो मे बी, क्योंकि एग्जाम में सब्जेक्टिविटी है, क्वेश्चंस ओपन एंडेड होते हैं, तो शायद वो मुझे 110 से ज़्यादा मार्क्स दे देता या 110 से कम मार्क्स दे देता। कहीं ना कहीं यहां पर अगर सब्जेक्टिव पेपर होता है, मतलब नेचर सब्जेक्टिव होता है अगर पेपर का, तो कहीं ना कहीं मेरे मार्क्स जो हैं वो इवैल्यूएटर पे भी डिपेंड कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं, बट बट अगर एक एक मार्क्स का भी अगर डिफरेंस आ गया एक क्वेश्चन में, तो आप खुद काउंट कर लीजिए, 20 मार्क्स हो गए एक पेपर में, दो पेपर में 40 marks, you are out of the race, you are out of the race. तो दिखता बहुत छोटा है कि सर एक आधा मार्क्स का तो डिफरेंस आएगा, बट अगर कुमुलेटिवली उसको देखोगे लार्जर पिक्चर में तो 20-30 मार्क्स में तो आपका जो टॉप के सर्विसेज होते हैं वो हाथ से निकल जाते हैं। तो ये एडवांटेज होता है इसमें कि it's an objective nature, किसी भी इवैल्यूएटर के पास जाए, अगर आपने कंसेप्ट सही समझा है और आपने सॉल्व सही किया है तो वो आंसर सेम रहने वाला है, वो इवैल्यूएटर पे डिपेंड नहीं करने वाला। ये दूसरा बड़ा एडवांटेज होता है Mathematics Optional का। ठीक, first one is static subject, syllabus कभी नहीं बढ़ रहा, बदल रहा, हर चीज़ें सेम रहेंगी। ऑब्जेक्टिव इन नेचर, ऑब्जेक्टिविटी कहाँ पर आ रही है? ऑब्जेक्टिविटी आ रही है आपके पेपर इवैल्यूएशन में। मीन्स 500 मार्क्स का प्रिपेयर कर सकते हो और अपने मार्क्स आपको पता होंगे पेपर लिख के आने के बाद कि भाई कितने सवाल सही बनाए हो, किस तरीके से इवैल्यूएशन होने वाली है। It is not going to depend on the evaluators. ये हुआ दूसरा ऑप्शनल, दूसरा एडवांटेज। अगर तीसरे एडवांटेज की बात करूं मैं इस ऑप्शनल की, तो देखो रेफरेंस मटेरियल, कोई भी ऑप्शनल चूज करने के पहले मैं ये सर्च करता हूं कि क्या मेरे पास reference book and reference material available है। याद रखिएगा, रेफरेंस बुक और reference material, it does not include coaching notes and coaching material. Coaching notes and coaching material जो होते हैं वो मुझे एक लिमिट तक ही हेल्प कर पाते हैं एग्जाम में। अगर मुझे अच्छा स्कोर करना है तो I need to study from reference book, standard books. तो क्या ये अवेलेबल है Mathematics Optional में? Yes, they are available. हर एक टॉपिक पे अगर मैथ्स का सिलेबस देखोगे तो you are going to have total 13 topics, और इन 13 टॉपिक्स पे अगर मैं पर टॉपिक देखूं तो ऑलमोस्ट 2 से 3 स्टैंडर्ड बुक्स हैं।
ऑलमोस्ट टू से थ्री स्टैंडर्ड किताबें हैं। बट एस्पिरेंट्स के साथ प्रॉब्लम क्या आती है, सर अगर तीन किताब भी मैं पढ़ रहा हूँ एक टॉपिक पे तो थर्टीन इंटू थ्री वैसे ही थर्टी नाइन बुक्स हो जा रहे हैं। थर्टी नाइन बुक्स पढ़ना एग्जाम के पहले it is very difficult task, पढ़ना भी है साथ में रिवाइज भी करना है। तो एक प्रॉब्लम है मैथ्स में कि रेफरेंस मटेरियल अवेलेबल है, और रेफरेंस मटेरियल किस लेवल का अवेलेबल है, इस लेवल का है कि जो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में वो मोस्टली इसके सॉल्व एग्जाम्पल्स भी निकलते हैं। कई बार जो क्वेश्चंस आते हैं या तो बहुत माइनर वेरिएशन होते हैं सॉल्व एग्जाम्पल्स का, या कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। तो ये पावर है यहाँ पर रेफरेंस मटेरियल का। बट इशू क्या आती है कि सर हर एक टॉपिक के लिए तीन किताबें, मतलब मैं चालीस किताब नहीं पढ़ सकता। आप नहीं पढ़ सकते चालीस किताब, आप प्रिफर नहीं कर सकते। क्यों? आपको जीएस पढ़ना है, आपको ऑप्शनल पढ़ना है, आपको प्रीलिम्स पढ़ना है, करंट अफेयर्स पढ़ना है। यहाँ पर हेल्प होता है कोचिंग का। ये हर दो तीन बुक्स में से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो सवाल आ चुके हैं या जिनके आने के चांसेस हैं, वो सारा का सारा कंपाइल करके हम आपको प्रोवाइड कराते हैं in the form of practice sheet और in the form of class questions, जो क्लास में सवाल सॉल्व कराते हैं। तो अगर इन चीज़ों को आप पढ़ लेते हैं, जो कोर्स आपको मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था, वो कोर्स में आपको जो जो फीचर्स प्रोवाइड हो रहे हैं वो एंड में हम बात करेंगे उसका, बट उसमें एक फीचर्स ये भी है कि आपको ये इनमें से एक भी किताब लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इन किताबों में जो इंपॉर्टेंट है वो कंपाइल करके हम दे रहे हैं। हम क्वेश्चन अपने से नहीं बना रहे। क्यों? क्योंकि ज़रूरत नहीं है अपने से क्वेश्चन बनाने की। यूपीएससी पूछ रहा है इन बुक से क्वेश्चन, इन बुक के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, हमारा काम हो जाएगा। याद रखना, जेई का पेपर नहीं है ये। Maths optional for UPSC is not like JEE. JEE में हमें कंसेप्ट्स अप्लाई करने पड़ते हैं, ठीक है, नया नया कंसेप्ट डायरेक्ट वहाँ क्वेश्चन के फॉर्म में मिलता है जिसको आपको सॉल्व करना पड़ता है। यूपीएससी का मैथ्स वैसा नहीं है, स्टैंडर्ड टॉपिक्स है, ठीक, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन है, बस प्रैक्टिस करो, समझो, आगे बढ़ो। ठीक, पेन ज़्यादा चलाना है यहाँ पर, दिमाग कम और पेन ज़्यादा, इसीलिए प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट होती है। तो ये जो थर्टीन टॉपिक्स हैं इनका कंपाइलेशन प्रैक्टिस शीट के फॉर्म में, अगर आप वो सेलेक्टेड क्वेश्चंस को बार बार करके जा रहे हो, मैथ्स का सक्सेस मंत्र क्या रहता है, बहुत सारे क्वेश्चंस नहीं बनाने, लिमिटेड क्वेश्चंस को बार बार बना के जाओ। जैसे कि अगर एग्जांपल दूं, इस साल का अगर पेपर देखेंगे, ठीक, लीनियर अलजेब्रा से क्या क्वेश्चन आए थे, मैट्रिक्स ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, वो हर साल आता है क्वेश्चन। इस साल भी दो क्वेश्चन आए थे। रैंक नलिटी थ्योरम एक सवाल फिक्स है। तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नया नहीं पढ़ना, आपको वो जो कंसेप्ट्स हैं उन पे बेस्ड क्वेश्चन बनाए, तीन चार क्वेश्चन क्लास में, उन्हीं को रिपीट करते रहिए, क्योंकि आएगा तो वैसा ही आएगा या तो नहीं आएगा उस टॉपिक से। तो ये एडवांटेज रहता है क्योंकि जो रेफरेंस मटेरियल है स्टैंडर्ड बुक्स वो अवेलेबल है और क्वेश्चंस वहीं से आते हैं, तो आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। और क्या एडवांटेज हो सकता है, देखो स्टैटिक सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव इन नेचर है, इन सब चीज़ों को अगर कंपाइल करूं तो चौथा एडवांटेज क्या निकल के आता है, स्कोरेबिलिटी।
भाई कोई भी ऑप्शनल यूपीएससी में ऑप्शनल लेने का क्राइटेरिया क्या रहता है हमारे पास? यूपीएससी में ऑप्शनल लेने का एक ही क्राइटेरिया रहता है कि मुझे ये एग्जाम क्लियर करना है और 500 मार्क्स मिल रहे हैं ऑप्शनल से, तो मैं इसे लूज नहीं करूंगा। इस 500 में से जितना मैं मैक्सिमम एक्सट्रैक्ट कर सकूं उतना एक्सट्रैक्शन की कोशिश करूंगा। तो स्कोरेबिलिटी में सबसे ज़्यादा आगे कौन रहता है? Maths optional. स्कोरेबिलिटी में सबसे ज़्यादा ऑप्शन आगे कौन रहता है? Maths optional. तो ये जो है हमारे कुछ एडवांटेजेस होते हैं। These are some of the advantages of mathematics optional. Static subject, objective in nature, ठीक है, रेफरेंस मटेरियल अवेलेबल है, स्कोरेबिलिटी है। अगर डिसएडवांटेज की बात करूं, अगर मैं ये पूछूं कि सर डिसएडवांटेज क्या होगा, डिसएडवांटेज ये होता है कि पहला, maths is not for everyone, हर कोई मैथ्स लेकर नहीं पढ़ सकता। Maths is not for everyone. किन किन के लिए एप्लीकेबल है मैथ्स, इस पे भी बात करेंगे। कौन कौन एस्पिरेंट्स मैथ्स ले सकते हैं। देखो, Maths Optional हर कोई नहीं ले सकता, ये फैक्ट है। ठीक, इसके लिए एक कुछ सेलेक्टेड क्राइटेरियाज है जो आपको सेटिस्फाई करने होंगे। पहला क्राइटेरिया, या तो आपने ग्रेजुएशन किया है मैथ्स में, then it is an obvious choice कि ये ऑप्शनल आपको लेना चाहिए विदाउट एनी डाउट, क्योंकि ह्यूमैनिटीज ऑप्शनल लेकर मे बी बीस तीस मार्क्स के लिए थोड़ी कम मेहनत करनी पड़े, बट वो ह्यूमैनिटीज़ के ऑप्शनल में 300 पार करने में हालत ख़राब हो जाती है, यहाँ पर नहीं होती है। तो अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं मैथ्स वगैरह में, बीएससी वगैरह, then you should take maths optional. दूसरा क्राइटेरिया कौन है जो सेटिस्फाई करेंगे? वो लोग जिन्होंने इंजीनियरिंग की है, क्योंकि StudyIQ चैनल पे ही मैंने एक महीने पहले वीडियो लाया था जिसमें मैंने सिलेबस कंपैरिजन किया था कि अगर आप इंजीनियरिंग किए हैं आपने तो ऑलमोस्ट 50-60% सिलेबस आपने देख रखा है। आज की डेट में याद नहीं होगा, बट जब ग्रेजुएशन किए थे तब उन चीज़ों को पढ़े थे। और इंजीनियरिंग में हमें पता है कि एक दिन दो दिन पढ़ के जब हम सेमेस्टर पास कर सकते हैं, तो यहाँ पर अगर आप छः महीना पढ़ेंगे Maths Optional को तो you can score wonders in this examination. ठीक, पहला क्राइटेरिया या तो ग्रेजुएशन हो और इंजीनियरिंग किए हो किसी भी बैकग्राउंड से, स्ट्रीम से, नहीं तो इलेवन ट्वेल्थ में जो बेसिक मैथ्स होता है, ठीक है, अगर टेंथ के बाद मैथ्स नहीं पढ़ा है तो मैथ्स आपके लिए नहीं है। ठीक, आई एम स्ट्रिक्टली सेइंग कि प्लीज डोंट चूज मैथ्स अगर टेंथ के बाद मैथ्स नहीं लिए हैं तो। बट अगर इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स हमने पढ़ा है, ठीक, और मैथ्स पढ़ने का मतलब ये है कि जो बेसिक मैथ्स होता था, basic maths like matrices, basic maths like calculus, ठीक है, डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, कॉम्प्लेक्स नंबर, क्या करोगे अगर डाउट है? क्योंकि मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मेल कर रहे हैं वो इस कैटेगरी के हैं, क्योंकि इंजीनियरिंग और ग्रेजुएशन वालों के लिए तो कोई डाउट ही नहीं है, उनको तो मैथ्स ही चूज करना चाहिए, उनको तो मैथ्स ही चूज करना चाहिए। डाउट आता है यहाँ पर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में कि सर ट्वेल्थ के बाद से मैथ्स नहीं पढ़े हैं, तीन साल हो गया, पाँच साल हो गया, क्या मैथ्स लेकर जस्टिफाई कर पाएंगे अपने आप को? तो उनसे मैं यही कहता हूं कि आप पंद्रह दिन अलॉट कीजिए, ठीक, जो बेसिक मैथ्स के पोर्शंस होते हैं लाइक कैलकुलस, किताब कौन सी, वही जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़े थे, मैट्रिसेस, कॉम्प्लेक्स नंबर्स, इनको एक बार जाकर वापस से रिवाइज कीजिए। अगर इन टॉपिक्स में आप कंफर्टेबल हैं, ये नहीं कह रहा कि सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए या सारे क्वेश्चंस आपको बना लेने चाहिए, नहीं, बट अगर कंफर्टेबल हैं, कंफर्टेबल मीन्स हाँ अंदर से कॉन्फिडेंस है कि ठीक है यार पढ़ूंगा तो बना लूंगा क्वेश्चन, अगर आप इसमें कंफर्टेबल हैं then you can choose maths optional. अगर इसमें कंफर्टेबल हैं तो, ठीक है, ये कॉशियस स्टेटमेंट है, अगर कंफर्टेबल हैं तो, क्योंकि ग्रेजुएशन में मैथ्स नहीं पढ़े हो तो उसको लेके मत घबराना, क्योंकि जो सिलेबस है वो ग्रेजुएशन का ही सिलेबस है और वो पढ़ाना मेरा काम है, जो ग्रेजुएशन का सिलेबस है वो पढ़ाना मेरा काम है, बट कहीं ना कहीं आपको इन टॉपिक्स में कंफर्टेबल होना पड़ेगा, कहीं ना कहीं आपको इन टॉपिक्स पे कंफर्टेबल होना पड़ेगा। तो ये एक डिसएडवांटेज है मैथ्स का कि ये हर किसी के लिए नहीं है, ये सिर्फ एक्सक्लूसिव सेट ऑफ एस्पिरेंट्स के लिए है, जो थोड़ा एफर्ट एक्स्ट्रा लगाएंगे तो they can reap very good marks in the optional, very good marks in the optional. एक और डिसएडवांटेज होता है जो आप ही लोग मुझसे पूछते हैं कि सर जो ह्यूमैनिटीज के ऑप्शनल्स रहते हैं या बाकी ऑप्शनल्स, यहां इसका कोर्स होता है मैक्सिमम थ्री टू फोर मंथ्स, और Mathematics Optional मैं पहले ही बता दे रहा हूं आपको, अगर बेसिक से पढ़ेंगे मैथ्स को तो it is going to take around six months to complete the syllabus, इसके पहले नहीं हो सकता सिक्स मंथ। अगर 2024 हमारा टारगेट है तो अभी से मैथ्स स्टार्ट करना पड़ेगा, तब जाके मार्च तक के फिनिश कर पाएंगे, अदरवाइज 2025 टारगेट कीजिए। ठीक, Mathematics Optional छः महीने से पहले कवर नहीं होता। तो ये भी स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर बाकी ऑप्शनल तो तीन चार महीने में फिनिश हो जा रहे हैं, मैथ्स छः महीना मतलब दो तीन महीना एक्स्ट्रा दो पढ़ने के लिए, ऐसा क्यों? देखो ये बात तो सही है, फैक्ट फैक्ट होता है, ठीक है, उसको हम गलत साबित नहीं कर सकते कि ह्यूमैनिटीज ऑप्शनल का सिलेबस छोटा होता है, आप उसे जल्दी प्रिपेयर कर सकते हैं। मैथ्स का सिलेबस बड़ा है तो it will going to take time, but इस एग्जाम में क्या सिलेबस फिनिश करना मेरा एम है? क्या सिलेबस कितना जल्दी फिनिश हो रहा है, क्या उसके मार्क्स मिलते हैं आपको? नहीं, आपको मिलते हैं मार्क्स जितना आप मेंस में स्कोर कर रहे हैं उसके बेसिस पे। चाहे आप दो महीने में सिलेबस फिनिश कर लो, बट अगर मार्क्स आप 200 ला रहे हैं तो यू आर एट लॉस। और ये क्यों होता है? क्योंकि जो बाकी ऑप्शनल्स हैं यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आंसर राइटिंग स्किल।
आंसर राइटिंग स्किल, जो मैथ्स में भी रहता है बट बहुत कम रहता है, ठीक है। आंसर राइटिंग स्किल का इंपॉर्टेंस मैथ्स में उतना ज़्यादा नहीं होता जितना ये सब्जेक्टिव पेपर्स में होता है। तो अगर आपका बैकग्राउंड है हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, तो आप बिल्कुल चूज़ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब आपने ग्रेजुएशन किया था तो कहीं ना कहीं आपके अंदर वो स्किल्स आ गई हैं। भाई तीन साल पाँच साल जब ग्रेजुएशन करते हैं उस सब्जेक्ट में, देन आपके लिए मैथ्स से ज़्यादा बेटर तो यही ऑप्शनल है। बट जिन्होंने ग्रेजुएशन वगैरह नहीं किया है ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट में, प्रॉब्लम क्या आती है, तीन महीने में कोर्स तो खत्म हो जाएगा, बट ये आंसर राइटिंग स्किल आने में छः महीना सात महीना कई कई बार साल लग जाते हैं, कोई गारंटी नहीं होती। सिलेबस तो पढ़ लिया हमने, बट उस नॉलेज को अप्लाई करके अगर आंसर लिखेंगे तो कोई गारंटी नहीं है कि मार्क्स 300 प्लस हो पाएंगे। वो स्किल आने में बहुत समय, लोग इस फैक्टर को कभी कंसिडर नहीं करते। लोग बस ये देखते हैं एस्पिरेंट्स की सर सिलेबस तो फिनिश हो जा रहा है दो महीने में, भाई सिलेबस तो फिनिश हो जा रहा है दो महीने में, बट जो नॉलेज आपने यूज़ की है उसको प्रोसेस करके अपनी आंसर राइटिंग स्किल के साथ जब कॉपी में आप लिखेंगे आंसर शीट में, तो क्या आपको मार्क्स मिल रहे हैं, ये स्किल डेवलप करने में समय लगता है। ठीक, तो अगर मैं कंपेयर करूं तो ऐसा नहीं है कि मैथ्स को ज़्यादा, मैथ्स अगर आपने छः सात महीने पढ़ लिया, कंसेप्ट्स क्लियर हो गए, प्रैक्टिस कर लिया, तो फिनिश है मैथ्स, और कुछ नहीं है इसमें। आंसर राइटिंग स्किल का बहुत ज़्यादा यहाँ पर रोल प्ले नहीं होता as compare to these subjects. ठीक, और क्योंकि ये स्किल्स जो डेवलप होते हैं ये विथ टाइम होते हैं, ठीक, तो आपको टाइम देना पड़ेगा। ये चीज़ हो गई, दो डिसएडवांटेजेस होते हैं। तो मेरा यही कहना है कि अगर आप इन तीनों में से किसी भी एक कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, इन तीनों में से अगर आप इसके बाहर हैं तो please don't choose maths because you are going to regret. क्योंकि मैथ्स जो है वो नहीं समझ में आता तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं स्टूडेंट्स। सी सैट एक एग्जाम्पल है, ठीक है, हमारे सामने। और ये भी क्वेरी मेरे से पूछते हैं कि सर क्या Maths Optional लेंगे तो सी सैट में हेल्प होगा? नहीं, ठीक, CSAT is elementary maths and maths optional is advance maths, ठीक, तो इनका कोई कोरिलेशन नहीं है। तो ग्रेजुएशन, इंजीनियरिंग और इलेवन ट्वेल्थ, अगर इलेवन ट्वेल्थ है तो एक बार चेक कर लीजिए इन टॉपिक्स के साथ। अब बुक्स का नाम नहीं बता रहा हूं मैं क्योंकि आपको हायर मैथमेटिक्स की बुक अभी नहीं पढ़नी, आप बेसिक जो पढ़ते थे इलेवन ट्वेल्थ में आप उसको रिफर कर सकते हैं। चलिए एंड करने से पहले आपको मैं इस कोर्स के बारे में बता देता हूं जो हमने लॉन्च किया है, क्योंकि सेल चल रही है और मुझे पता है कि 30 सितंबर इसके बाद एनरोल करेंगे तो हमें हायर फीस पे एनरोल करना पड़ेगा इस कोर्स को। टोटल इसमें live classes around 600 to 700 hours की live classes plus test series, ये सारे फीचर्स अवेलेबल हैं। बुक्स आपको नहीं परचेस करनी होंगी, सारा का सारा नोट्स एंड क्रक्स जो है वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। जितना पढ़ाएंगे उतना ही पढ़ना है, ठीक। मैथ्स अगर ज्वाइन कर रहे हो StudyIQ में, ठीक, तो दिमाग नहीं लगाना, दिमाग सिर्फ इसमें लगाना है कि पढ़ने में।
क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, क्वेश्चंस कौन-कौन से सॉल्व करने हैं, किस ऑर्डर में पढ़ना है, ठीक, ये सारी चीज़ें हम डिसाइड करेंगे। वो सारा काम आपने आउटसोर्सिंग पे हमें दे दिया है, आपका काम है सिर्फ पढ़ना, ठीक। Daily live classes from 12 to 3, Saturday Sunday को एक्स्ट्रा मैराथन सेशंस होते हैं। Marathon sessions means practice sessions, ठीक है, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना बेटर होता है ये, ठीक। तो आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। एडमिशन क्लोज हो रहा है थर्ड सितंबर, बट क्योंकि सेल लगी हुई है तो 30 सितंबर के पहले यू कैन ज्वाइन। अच्छा, फीचर्स क्या क्या है इस कोर्स के? अगर फीचर्स की बात करूं मैं तो वही 600 hours of live lectures, practice questions आपको मिलेंगे शीट्स के फॉर्म में। इसके साथ साथ क्योंकि कई बार क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं जो सिविल सर्विसेज का एग्जाम देते हैं, they also give forest services exam. तो अगर Maths Optional लेते हो तो आईएफएस का एक ऑप्शनल भी कवर हो जाता है, ठीक। तो पीवाईक्यू का डिस्कशन हम लोग दोनों करते हैं, civil services mains and Indian forest services, क्योंकि क्वेश्चंस जो हैं वो आपको बहुत सारे मिल जाते हैं, स्टैंडर्ड क्वेश्चंस आईएफएस के मेंस का भी और सिविल सर्विसेज का मेंस का भी। इसके अलावा फार्मूला शीट्स फॉर रिविजन, ठीक, क्योंकि मैथ्स का सिलेबस बड़ा है तो रिवीजन करने के लिए भी हमें अभी से प्रिपेयर करना पड़ेगा नोट्स, क्योंकि एग्जाम के 2 दिन पहले पूरी किताबें नहीं पलट सकते, तो हमें कुछ शीट्स चाहिए फॉर्म में रिवीजन करने के लिए। तो these are revision sheets. Regular doubt clearing session तो होता ही है, क्योंकि लाइव सेशन है तो आप इंस्टेंटली डाउट पूछ सकते हो। इसके अलावा टेस्ट सीरीज भी इंक्लूडेड है। टोटल आपके पास कितने टेस्ट हैं? 13 sectional test plus 4 full length test. तो इस तरीके से इस कोर्स को डिवाइड किया गया है। क्लासेस जो हैं, क्योंकि जैसा आपने कहा था कि सर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका बेसिक खराब है, तो क्लासेस इस तरीके से रखी गई है कि पहले आपको बेसिक वीडियोस, ठीक है, कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स के, ये आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएंगे, ताकि जब लाइव बैचेस स्टार्ट हो तो जो हमारा बेसिक्स है उसमें हमें प्रॉब्लम ना आए। जो बेसिक डिफरेंशिएशन, बेसिक इंटीग्रेशन, ठीक है, कैलकुलस का पोर्शन, कॉम्प्लेक्स नंबर का कुछ बेसिक चीज़ें, डिफरेंशियल इक्वेशन का बेसिक चीज़ें, मैट्रिसेस का बेसिक्स जो है, तो ये प्रॉब्लम एस्पिरेंट्स फेस ना करें। तो इस कोर्स में इस चीज़ को भी इंक्लूड किया गया है कि रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको बेसिक वीडियोस दे दी जाएगी। अगर आपका बेसिक्स खराब है तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, नहीं तो you can directly attend live classes. तो ये है पूरा का पूरा इस कोर्स का डिटेल। इसके अलावा अगर कहीं ना कहीं हम Maths Optional पहले से पढ़ चुके हैं, ठीक, कंसेप्ट्स क्लियर हैं, बट थोड़ा हमें रेगुलर टेस्ट वगैरह लिखने से थोड़ा और एफिशिएंसी इंप्रूव होगी, ये अगर हमें देखना है तो Maths Optional की टेस्ट सीरीज भी लॉन्च कर दी गई है StudyIQ पे। आप जाकर देखिएगा उसमें वेबसाइट पे, तो आपको देखिएगा Maths Optional की टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। अच्छा, ये course and maths optional test series, इन दोनों कोर्स के साथ एक और फीचर हमने ऐड किया है। वो फीचर ये है कि लास्ट 10 ईयर्स के PYQ solutions plus ये किसके, सिविल सर्विसेज के एंड फॉरेस्ट सर्विसेज के लास्ट फाइव ईयर्स के, ये भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। क्योंकि मुझे लगता है कहीं ना कहीं अगर दस साल का पेपर ही हम पढ़ लिए, उन क्वेश्चंस को और उन क्वेश्चंस के कंसेप्ट को समझ लिए, तो you can easily crack this paper, you can easily crack this paper. Duration देखिए, क्लास का ड्यूरेशन है ऑलमोस्ट सिक्स टू सेवन मंथ्स, उसके पहले Mathematics Optional फिनिश नहीं होता। आई एम सॉरी टू से, अगर बेसिक से कवर करना है हर एक पोर्शन को, ठीक, तो सिक्स टू सेवन मंथ्स लगते हैं मैथ्स को कवर करने में, ठीक। और ये जो आपके रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी लेक्चर्स आपको अवेलेबल होंगे ऑलमोस्ट एटीन मंथ तक के। अगर आप चाहें, जैसे कोई लेक्चर नहीं समझ में आया, फिर से वीडियो देखना है, तो आप उसे एन नंबर ऑफ टाइम्स देख सकते हो, क्योंकि लेक्चर जो है आपके पास डेढ़ साल तक अवेलेबल होगा, ठीक। चलिए फिर आज के सेशन को एंड करते हैं। आई होप मैंने आपका डाउट क्लियर किया। अगर और कोई क्वेरी है रिगार्डिंग प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी तो आई वुड सजेस्ट कि मुझे इस आईडी पर मेल कर दीजिएगा, क्योंकि अगर मुझे लगेगा कि हाँ काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस इशू को फेस कर रहे हैं तो मैं उस पर एक और वीडियो बना दूंगा, ठीक। चलिए फिर आज का सेशन एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.